दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे ईसीएस के एक और नए टूर्नामेंट के पहले मुकाबले के बारे में, जो खेला जाएगा BOT vs PF के बीच में। अगर दोनों टीमों को कंपेयर करें तो वैसे तो दोस्तों दोनों टीमों में कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, लेकिन फिर भी दोस्तों जो पीएफ के प्लेयर्स हैं उनके पास टी टेन का काफ़ी अच्छा अनुभव है, तो जो पीएफ की टीम है वो आपको यहाँ पर थोड़ी सी मजबूत नज़र आ सकती है। अगर पिच के बारे में बात करें तो टूर्नामेंट का पहला मुकाबला है, तो दोस्तों पिच के बारे में कुछ भी प्रेडिक्ट करना यहाँ पे काफ़ी मुश्किल रहेगा। तो दोस्तों आप एक बैलेंस्ड विकेट के अकॉर्डिंग जो अपनी टीम है वो यहाँ पर तैयार कर सकते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं बीओटी के बारे में। तो टी थर्ड और यहाँ से ए जुल्फिकर आपको ओपन करते हुए नजर आ जाएंगे। थर्ड के बारे में बात करें दोस्तों तो एक पावर हिटर बल्लेबाज हैं। पिछले ईसीएस के अंदर तीन मैच में 25 रन बनाए थे, 22, 0 और 3 इनका रिसेंट रहा था। बैटिंग के अलावा दोस्तों छः ओवर इन्होंने कंप्लीट बॉलिंग की थी, वहां पर एक विकेट भी निकाला था। तो ताहिर दोस्तों बैट और बॉल दोनों में बिल्कुल एक अच्छी पिक आपके लिए रहने वाली है। इनके बाद अहमद जुल्फिकर हैं, जो कि दोस्तों एक क्लासिकल बल्लेबाज हैं। पिछले टी टेन के अंदर दो मैच खेले थे, 26 रन बनाए थे, लेकिन ऑफिशियल अपडेट के अकॉर्डिंग दोस्तों आज के मुकाबले में आपको ऑफ स्पिन बॉलिंग भी करते हुए नजर आ सकते हैं, कभी भी एक से दो ओवर डाल सकते हैं। तो अहमद दोस्तों बैट प्लस में पार्ट टाइम बॉलिंग आपको यहाँ पे करके दे सकते हैं। सनी खवाजा दोस्तों एक हार्ड हिटर बल्लेबाज हैं, कभी भी आउट हो सकते हैं, कभी भी बड़े रन लगा सकते हैं। टी टेन के अंदर दोस्तों इन्होंने आठ मैचेस में एक सौ तैंतीस रन बनाए हुए हैं, बाईस का बैटिंग एवरेज है। प्लस में दोस्तों ऐसे ही कभी कभार इन्होंने एक ओवर बॉलिंग कर ली, अदरवाइज बॉलिंग नहीं करते हैं, सिर्फ बैटिंग के दम पर आप इनको अपनी टीम में ट्राई करके चल सकते हैं। इनके बाद गुरपाल रंधावा टी टेन के अंदर ग्यारह मैचेस में इकतालीस रन है, प्लस में दोस्तों दो ओवर बॉलिंग करते हुए जीरो विकेट है, स्पिन बॉलिंग करवाते हैं। टी ट्वेंटी में देखोगे तो अट्ठाईस मैचेस में तीन सौ सात रन है, बारह का बैटिंग एवरेज है, प्लस में अठारह ओवर में पाँच विकेट हैं। तो गुरपाल रंधावा दोस्तों बैट और बॉल दोनों में एक एवरेज पिक रहेगी, किसी में भी ये आपको कुछ पॉइंट दिलवा सकते हैं। इनके बाद वासिफ मोहम्मद है, टी ट्वेंटी के अंदर तीन मैचेस में चालीस रन है, प्लस में दो ओवर बॉलिंग करते हुए एक विकेट इन्होंने बॉलिंग में निकाला है। इनके बाद जीसन महमूद है, टी टेन के अंदर आठ मैच खेल चुके हैं, सत्तानवे रन है, प्लस में चौदह ओवर बॉलिंग करते हुए पाँच विकेट इन्होंने टी टेन में निकाले हुए हैं। इनके बाद रहमान अब्दुल हैं, इन्होंने एक टी ट्वेंटी मुकाबला खेला था, उसके अंदर चौंतीस रन बैट के साथ बनाए, प्लस में दोस्तों दो ओवर बॉलिंग करते हुए एक विकेट बॉलिंग में भी निकाला है। तो दोस्तों एक मैच में तो प्रदर्शन काफ़ी अच्छा रहा है, तो इसके अकॉर्डिंग दोस्तों आप ग्रैंड लीग में ट्राई करना चाहें तो बिल्कुल कर सकते हैं। बाकी दोस्तों एक मैच से हम ज़्यादा प्लेयर्स के बारे में आइडिया नहीं लगा सकते। इनके बाद एम अली हसानी टी टेन के अंदर नौ मैचेस का अनुभव इनके पास है। बैटिंग में देखोगे तो सिर्फ अठारह रन है और बॉलिंग देखोगे नौ मैच में तो सिर्फ चार ओवर बॉलिंग की है, वहां पर एक विकेट निकाला है।
इनके बाद अमर रियाज हैं, टी टेन के अंदर पाँच मैचेस के अंदर दोस्तों इन्होंने सत्ताईस रन बनाए हैं, प्लस में चार ओवर बॉलिंग करते हुए विकेट इनको नहीं मिला हुआ, तो इनको जगह दोस्तों हो सकता है आसाद इकबाल आपको खेलते नजर आ जाएं। आसाद इकबाल ने दोस्तों चार मैचेस में बाईस रन बनाए हैं, प्लस में तीन ओवर बॉलिंग करते हुए एक विकेट है, तो रियाज और इकबाल में से कोई एक यहाँ पर खेलने वाला है। इनके बाद दोस्तों फैजल मुश्ताक और एक कुरैशी में से कोई एक खेलेगा। फैजल मुश्ताक ने टी टेन के अंदर दो मैच खेले हुए हैं, तीन ओवर बॉलिंग करते हुए एक विकेट निकाला है। और ओसामा कुरैशी है दोस्तों, वो एक पावर प्ले के काफ़ी अच्छे गेंदबाज है, नई बॉल से अच्छी बॉलिंग करवाते हैं, बाकी ज़्यादा इनका कोई रिकॉर्ड अवेलेबल नहीं है और हाई चांस रहेंगे कि कुरैशी ही आपको खेलते नजर आएंगे। आसिफ खान है दोस्तों, पावर प्ले में बॉलिंग करके देने वाले हैं। टी टेन के अंदर दो मैच ये खेल चुके हैं, चार ओवर बॉलिंग करते हुए एक विकेट आसिफ खान के नाम रहा है। बाकी मैचेस के प्लेयर्स को लेकर अगर कोई भी चेंज होगा तो उसकी पूरी अपडेट आपको टेलीग्राम में मिल जाएगी और टेलीग्राम का लिंक आपको वीडियो के नीचे मिल जाएगा। अब हम बात करेंगे दोस्तों पीएफ के बारे में। उससे पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो भाई की मेहनत के लिए और मोटिवेशन के लिए एक लाइक ज़रूर कर दें, और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन जरूर दबा लें। तो दोस्तों पीएफ की जो टीम है उसमें फरहान चौधरी, समीर अली, इमामदीन और मोहम्मद वाजी हैं। ये चारों टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज हैं, कोई भी आपको ओपन या फिर वन डाउन नजर आ जाएगा। फरहान चौधरी दोस्तों एक मैच के अंदर तो तैंतालीस रन बनाए थे, लेकिन बाकी के जो चार मैचेस हैं उसके अंदर पाँच का आंकड़ा नहीं छू पाए। टोटल ईसीएस के अंदर दस मैचेस के अंदर सत्तानवे रन इनके नाम हैं। वहीं पर समीर अली खान के बारे में बात करें तो दोस्तों इस टीम के सबसे मैन ऑलराउंडर प्लेयर में से एक है। आप देखोगे बैटिंग में तो सात मैच में एक सौ छह रन है, पैंतीस का बैटिंग एवरेज है और ज़बरदस्त विकेट टेकर गेंदबाज हैं। बारह ओवर बॉलिंग करते हुए आठ विकेट बॉलिंग में निकाल चुके हैं। तो समीर अली खान बैट और बॉल दोनों में बिल्कुल एक बेस्ट पिक रहेगी और दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टन में भी सबसे बेस्ट पिक मेरे अकॉर्डिंग रहने वाली है। इमाम दीन है दोस्तों, एक एवरेज परफॉर्मर बल्लेबाज हैं, लेकिन टीम इनको टॉप ऑर्डर में उतार सकती है। ईसीएस के अंदर तीन मैच में सिर्फ आठ रन बनाए थे और ये आठ रन दोस्तों दो मैच में पारी आई थी, एक मैच में पाँच, एक मैच में तीन बनाए। लेकिन टी ट्वेंटी रिकॉर्ड दोस्तों थोड़ा सा अच्छा इनका, तैंतीस मैच खेल चुके हैं, छः सौ चालीस रन इनके नाम है, बीस का बैटिंग एवरेज है। तो दोस्तों एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग टीम इनसे यहाँ पे वन डाउन बैटिंग करवा रही है, तो कभी भी दोस्तों पंद्रह बीस रन बना के दे सकते हैं। मोहम्मद अली हैं दोस्तों, जो कि ईसीएस के अंदर छः मैच खेल चुके हैं, सिर्फ पंद्रह रन है, तीन पारियां आप देखोगे दोस्तों पूरी तरह से फ्लॉप रही थी। और इनके अलावा दोस्तों ईसीएस के अलावा जो अदर टी टेन है जो कि इनके कंट्री का है, उसमें इन्होंने आठ मैचेस के अंदर छप्पन रन बनाए थे, चौदह का एवरेज रहा। मोहम्मद वकास वेंस है दोस्तों, ये टीम की ओर से इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं। बैटिंग तो दोस्तों ये सिर्फ एक ही मैच में आई थी, पाँच मैच में से उसमें चौदह बनाए, तो बैटिंग लेट आती है, लेकिन बॉलिंग में दोस्तों काफ़ी अच्छी बॉलिंग करवाते हैं। पाँच मैचेस के अंदर आठ ओवर बॉलिंग की थी और इन्होंने छः विकेट टीम को निकाल के दिए। तो बॉलिंग के तौर पर दोस्तों एम वकास वेंस बिल्कुल आपके लिए पावर पिक रहने वाली है।
उसामा चौधरी ईसीएस के अंदर तीन मैचेस खेले हुए हैं, तीन ओवर बॉलिंग की थी, दो मैच में ये तीन ओवर डाले थे और दोस्तों वहाँ पर इन्होंने तीन विकेट निकाले। तो उस्मा चौधरी भी दोस्तों एक ठीक ठाक गेंदबाज रहेंगे। इनके बाद अब्दुल्ला खलील हैं, ईसीएस के अंदर नौ मैचेस में नौ ओवर बॉलिंग की है और तीन विकेट निकाले हैं और ये दोस्तों ये इनका रिसेंट है, वो यहाँ पे मैंने मेंशन किया हुआ है। के जलाली दोस्तों पावर प्ले के अंदर बॉलिंग करके देंगे। पिछले ईसीएस में तो बॉलिंग नहीं करवाई थी, लेकिन दोस्तों यहाँ पर ज़रूर बॉलिंग करेंगे क्योंकि इनकी कंट्री के जो टी टेन टूर्नामेंट रहे थे उसमें इन्होंने आठ मैचेस खेले थे, चौदह ओवर बॉलिंग करते हुए दस विकेट निकाले। तो जलाली भी दोस्तों बिल्कुल एक अच्छे गेंदबाज हैं जो अच्छे विकेट निकाल सकते हैं। बिलाल मोहम्मद दोस्तों पावर प्ले में बॉलिंग करने वाले हैं और पीएफ की टीम की ओर से दोस्तों लीडिंग विकेट टेकर गेंदबाज हैं। पिछले तीन मैच में आप इनकी बॉलिंग देखोगे तो चार विकेट, एक विकेट, तीन विकेट, यानी पिछले तीन मैच में ये आठ विकेट निकाल कर आए हैं। जुबेर असलम है, ईसीएस के अंदर पाँच मैचेस खेले, सात ओवर बॉलिंग करते हुए दो विकेट निकाले थे। अली उस्मान और दोस्तों यहाँ से वकार हसन, इन दोनों में से कोई एक खेलेगा। अली उस्मान ने तीन मैचेस खेले हुए हैं टी ट्वेंटी में, बारह ओवर बॉलिंग करते हुए चार विकेट इनके नाम है। वकार हसन स्पिन बॉलिंग करवाते हैं, ईसीएस के अंदर चार मैच खेले थे, उसमें से दोस्तों एक मैच में बॉलिंग की थी, वहाँ पर इन्होंने एक विकेट निकाला था। ओवरऑल दोस्तों ये बैटिंग भी कर लेते हैं, पाँच टी टेन मैच में छब्बीस रन इन्होंने अपनी कंट्री के टूर्नामेंट में बनाए थे। तो दोस्तों वकार से आप बॉलिंग की भी उम्मीदें कर सकते हैं और बैटिंग में भी कभी भी टीम चाहे तो इनका यूज़ कर सकती है। बाकी बेंचेस के प्लेस को लेकर दोस्तों काफ़ी बड़ा इनकी स्क्वाड अनाउंस की है, तो अगर कोई भी चेंजेस वगैरह होगा तो उसकी पूरी अपडेट पूरे रिकॉर्ड के साथ सबसे पहले आपको मिलेगी हमारे टेलीग्राम में। और टेलीग्राम ज्वाइन करने के दो इंपॉर्टेंट लिंक आपको वीडियो के नीचे भी मिल जाएंगे। अगर लिंक वर्क ना करे तो आप सीधा टेलीग्राम में जाके सर्च कर सकते हैं, आपको टाइप करना है डब्ल्यू जी एफ ट्वेंटी फोर और सर्च करके जुड़ जाना है टेलीग्राम के अंदर। अब दोस्तों बात कर लेते हैं हमारी डेमो टीम के बारे में। उससे पहले दोस्तों आपको बता देता हूं, अब आप Playerzpot एप्लीकेशन के अंदर फैंसी खेलने के साथ साथ दोस्तों कैरम बोर्ड, रम्मी जैसे गेम खेल के भी काफ़ी अच्छी अर्निंग कर सकते हैं। और दोस्तों वैसे भी आप देखोगे फैंसी के अंदर भी यहाँ पर कंपटीशन बिल्कुल कम रहता है, तो अगर आपने अभी तक ट्राई नहीं किया तो जल्दी से कर लीजिएगा। Playerzpot का लिंक और रेफर कोड आपको हमारे टेलीग्राम चैनल में पिन किया हुआ मिल जाएगा। तो डेमो टीम में विकेट कीपिंग में मैंने डब्ल्यू मोहम्मद को ट्राई किया है, बैटिंग में एस ख्वाजा, एफ चौधरी, आई दीन को मैं ट्राई कर रहा हूं, S A Khan, K Jalali, R Abdul और दोस्तों जी रैंडन को मैंने यहाँ पे ऑलराउंडर में रखा है। बॉलिंग में बिलाल मोहम्मद, जैद मोहम्मद और एम वकास को मैंने ट्राई किया है। कैप्टन वाइस कैप्टन में दोस्तों अभी के लिए मैं एस अली खान तो दोस्तों बिल्कुल मैं कैप्टन रखने ही वाला हूँ, तो वाइस कैप्टन में दोस्तों के जलाली को अभी के लिए मैंने ट्राई किया है। इनके अलावा दोस्तों आप यहाँ पे चेंज करना चाहे तो अपने अकॉर्डिंग बिलाल मोहम्मद के साथ भी जा सकते हैं। बाकी कैप्टन वाइस कैप्टन की पूरी अपडेट दोस्तों वो टॉस के ऊपर डिपेंड रहेगी और टॉस के बाद जो भी इन्फॉर्मेशन अपडेटेड टीम होगी वो आपको टेलीग्राम में मिल जाएगी। तब तक के लिए दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और हर फाइनल अपडेट के लिए टेलीग्राम चैनल बिल्कुल मिस मत करें। टाइप करें डब्ल्यू जी एफ ट्वेंटी फोर और सर्च करके जुड़ जाएं टेलीग्राम के अंदर। Thank you friends, all the best.